Praise the Lord, good morning मेरे प्रियो। मैं बहुत खुशी के साथ आप सबको इस चैनल में स्वागत करता हूं। मैं बहुत बहुत आपको धन्यवाद देता हूं कि आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब किया, इस चैनल के द्वारा प्रभु के वचनों को सुन रहे हैं। प्रभु आपको बहुत ऐसे आशीष करे। अगर आप में कोई नए हैं तो कृपया आप भी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम जितना हो सके प्रभु का वचन को इस चैनल के द्वारा आप तक पहुंचाने के लिए हम कोशिश करेंगे। तो आज हम प्रभु का एक और वचन को ध्यान करेंगे, यूहन्ना उसका आठ अध्याय का ग्यारह वचन, जॉन चैप्टर एट वर्स इलेवन। उसने कहा, हे प्रभु, किसी ने नहीं। यीशु ने कहा, मैं भी तुझ पर दंड की आज्ञा नहीं देता, जा और फिर पाप न करना। मेरे प्रियो, यीशु मसीह उस स्त्री को इतना सुंदर से बता रहा है, मैं भी तुझ पर दंड की आज्ञा नहीं देता, जा और फिर पाप न करना। यहां पर एक घटना हो रहा है, एक स्त्री पाप में पकड़ी गई है, व्यभिचार करती हुई पकड़ पकड़ी गई है। लोग उसको पकड़ के यीशु मसीह के पास लेके आ रहे और आ, अपने हाथों में पत्थर लेके आ रहे, क्योंकि आ, वचन वचन के वचन में लिखा है, व्यभिचार में पकड़ी गई स्त्री को पथराव करके मार देनी चाहिए। और वो लोग यीशु मसीह के पास आकर यीशु मसीह से पूछ रहे हैं कि प्रभु, ये स्त्री पाप में पकड़ी गई है, व्यभिचार करती हुई पकड़ी गई है, और वचन के अनुसार, पवित्र शास्त्र के अनुसार ऐसी स्त्रियों को पथराव करके मार देनी चाहिए करके मूसा ने पवित्र शास्त्र में हमें आज्ञा दिया है, तो आप इसके विषय में क्या कहेंगे करके यीशु मसीह से पूछ रहे। यीशु मसीह चुपचाप जमीन के ऊपर कुछ अपनी उंगली से लिख रहे थे और वो लोग बार बार यीशु मसीह को पूछने के कारण यीशु मसीह सीधे होकर उनसे कहा, तुम में जो निष्पाप हो वही पहले उसको पत्थर मारे, और फिर झुककर भूमि पर उंगली से लिखने लगा। यीशु मसीह ने कहा, जो तुम में निष्पाप है वही पहला पत्थर मारे। तब सब लोग, छोटे से लेकर बड़े लोग तक, सब लोग अपना हाथ में लिया हुआ पत्थर को नीचे फेंक के अपना अपना घर चले गए। कोई भी पत्थर नहीं मारा, क्योंकि पवित्र शास्त्र में लिखा है, कोई धर्मी नहीं, एक भी नहीं, सब पापी हैं और परमेश्वर के महिमा से रहित है, परमेश्वर के महिमा से दूर हो गए हैं।
इसीलिए सब लोग चले गए और वहां पर यीशु अकेले और वो स्त्री अकेली रह गई। तब यीशु मसीह उस स्त्री से कहा, यीशु ने सीधे होकर उससे कहा, हे नारी, वे कहाँ गए? क्या किसी ने तुझ पर दंड की आज्ञा ना दी? उसने कहा, हे प्रभु, किसी ने नहीं। यीशु ने कहा, मैं भी तुझ पर दंड की आज्ञा नहीं देता, जा और फिर पाप न करना। हालेलुया। कितना, कितनी दया की बात है, कितना अनुग्रह, कितनी बड़ी दया। Praise the Lord. यीशु ने कहा था, जो निष्पाप है वही पहला पत्थर मारे, और जो जो पापी थे सब चले गए, और जो निष्पाप है यानी यीशु मसीह वहां पर खड़े हैं। तो यीशु मसीह उस स्त्री को पहला पत्थर मारनी चाहिए था, लेकिन यीशु मसीह ने नहीं मारा। बदले में उसको कह रहा है, मां कहां गए जो आपको शिक्षा देने के लिए आए थे? आपको किसी ने दंड नहीं दिया? तब वो स्त्री ने कहा, हे प्रभु, किसी ने नहीं। यीशु ने कहा, मैं भी तुझ पर दंड की आज्ञा नहीं देता, जा और फिर पाप न करना। मेरे प्रियो, यीशु मसीह भी उसे क्षमा कर दिया, माफ कर दिया, पूरा पूरा माफ कर दिया। जा बेटी, मैं भी तुझ पर दंड की आज्ञा नहीं देता, जा और फिर से पाप मत करना। मेरे प्रियो, पूरा हालात प्रभु ने बदल डाल दिया। वो स्त्री के लिए कुछ ही मिनटों में, कुछ घंटों में वो मरने वाली थी। लोग हाथों में पत्थर लेके आए थे उसको मारने के लिए, लेकिन यीशु मसीह पूरा हालात को बदल दिया। God changed the whole situation ups and down, और वो स्त्री को एक नई उम्मीद दिया, एक न्यू लाइफ दिया। परमेश्वर एक नई जिंदगी उस स्त्री को दिया। मेरे प्रियो, यीशु मसीह उस स्त्री को माफ कर दिया। Jesus has the power to forgive our sins. परमेश्वर हमारे पापों को क्षमा करने वाला है, हमारे पापों को माफ करने वाला है। क्या आप आपके जीवन में उम्मीद को खो दिए हैं? क्या आपका भविष्य आपको नहीं दिख रहा है?
मेरे प्रियो, अगर आप में कोई ऐसी परिस्थिति में है, कुछ गलती कर बैठे हैं, कुछ पाप हो गया है, क्या उसी चिंता में है? क्या आप सोच रहे हैं मुझे कोई भविष्य नहीं है, मैं तो कोई काम का लायक नहीं हूं? आपके लिए एक खुशखबरी प्रभु दे रहा है, यीशु के पास आओ। यीशु आपके हालातों को बदल देंगे, यीशु आपके जीवन को बदल देंगे, आपके पाप से आपको पूर्ण रीति से छुटकारा देंगे। परमेश्वर एक नई जिंदगी आपको देगा। God is going to give a new life to you. एक नई उम्मीद, एक नया जीवन, एक पवित्र जीवन यीशु मसीह देगा। अगर अभी वो स्त्री ने जो पाप किया है ना, उसका दंड कौन भोगेगा? पाप की मजदूरी मौत है, और वो स्त्री पाप कर दिया है, उसका दंड मौत है। कौन अभी वो दंड कौन भोगेगा? यीशु मसीह वो स्त्री को इनडायरेक्टली बता रहा है, तूने जो किया है ना, उसकी सजा मैं उठाऊंगा, मैं क्रूस पर उठाऊंगा, मैं तेरे लिए दंड उठाऊंगा, तेरे पापों का बोझ मैं उठाऊंगा और मैं तुझे आजाद कर रहा हूं, जा फिर से पाप मत करना। Praise the Lord. मेरे प्रियो, कौन है इस दुनिया में ऐसा इतना बड़ा सेक्रीफाइस करने वाले? कौन है इस दुनिया में इतना बड़ा प्यार करने वाले? यीशु हमारे पापों का बोझ उठा रहा है और हमको पाप से आजाद कर रहा है। आमीन। Praise the Lord. इसीलिए मेरे प्रियो, यीशु के पास आओ। अगर आपको एक नई उम्मीद चाहिए, अगर आप एक पवित्र जीवन जीना चाहते हैं, अगर आप एक आप, आप उस पाप से छुटकारा पाना चाहते हैं, एक पवित्र जीवन जीना चाहते हैं, एक न्यू बिगिनिंग करना चाहते हैं, एक ब्रांड न्यू स्टार्ट करना चाहते हैं अपनी लाइफ को, यीशु के पास आइए। यीशु आपके पाप के जीवन से आपको पूर्ण रीति से छुटकारा देगा, आपको एक न्यू बिगिनिंग, एक ब्रांड न्यू स्टार्ट देगा, आपको एक नया उम्मीद देगा जीवन में, एक पवित्र जीवन आपको जीने के लिए सहायता करेगा। यीशु के पास आओ। उस स्त्री को यीशु के पास अगर नहीं लाए होते तो उसको मार दिए होते, वो मर गई होती, लेकिन यीशु के पास लाए, वो बच गई, उसको एक नई जिंदगी मिली। यीशु उसके पाप का सजा को खुद भोगा, खुद उठाया और उसको आजाद किया। यीशु आपके पाप का बोझ 2000 साल पहले कलवारी क्रूस पर वो उठा दिया है, वो सारा दाम चुका दिया है, आ, अपने लहू से आपके पापों को धो दिया है। आज वो आपको आ, आपके पापों से आजाद करना चाहता है। आप यीशु के पास आएंगे तो अगर आपको आजादी चाहिए, आप स्वतंत्र होना चाहते हैं, आप पवित्र जीवन जीना चाहते हैं, एक ब्रांड न्यू स्टार्ट करना चाहते हैं, तो यीशु के पास आइए। यीशु के पास आना ही होगा, यही एक सॉल्यूशन है। यीशु आपको मदद करेगा। God bless you. एक छोटी सी दुआ करेंगे। आसमानी बाप, धन्यवाद करते इस सुंदर वचन के लिए प्रभु। यीशु हमें सहायता कर, हम आपके पास आते हैं। मेरी बहन, मेरा भाई, क्या आप ऐसी परिस्थिति में हैं? क्या आप बेचैन में हैं? क्या आप आजाद होना चाहते हैं? पाप से छुटकारा पाना चाहते हैं? यीशु के पास आना, यही एक रास्ता है, यही एक सॉल्यूशन है आजाद होने के लिए। यीशु आज आपको छुड़ा रहा है।
यीशु मसीह आपके पापों को क्षमा कर रहा है, माफ कर रहा है।
यीशु आज आपको आजाद कर रहा है। यीशु आपको एक नई उम्मीद देने जा रहा है। यीशु आपको एक ब्रांड न्यू स्टार्टिंग दे रहा है। God is going to give you a brand new start. Come to Jesus. Come to Jesus. प्रभु इन सबों को ब्लेस करना। हम आपके पास आ रहे हैं प्रभु, हमें क्षमा कर, हमने पाप किया है, आपको बहुत दुख दिया है प्रभु जी, हम आपसे दूर हो गए प्रभु, हमें क्षमा कर, हमें माफ कर प्रभु, हम आपके पास आ रहे हैं, हमें क्षमा कर, हमें क्षमा कर। ओ प्रभु जी, जैसे उस, उस स्त्री को तूने क्षमा किया, माफ किया, एक नई जिंदगी दिया, वैसे हमें भी प्रभु जी एक नई जिंदगी दे, हमें भी एक ब्रांड न्यू स्टार्ट कर प्रभु। ओ सहायता कर। Thank you Lord. प्रभु जो मेरे साथ प्रार्थना कर रहे हैं, जो ऐसी परिस्थिति में जो लोग हैं प्रभु, इन सबों को आप मदद कर,
इनके पापों को क्षमा कर प्रभु, माफ कर प्रभु।
इन्हें एक ब्रांड न्यू स्टार्ट दे, एक नई उम्मीद इनके जीवन में दे, एक नया शुरुआत इनके जीवन में दे, एक नया जीवन उनको दे प्रभु। उन्हें ब्लेस करना, आशीष करना प्रभु। Thank you Lord. धन्यवाद प्रभु प्रार्थना सुनने के लिए, हमें एक क्षमा करने के लिए, एक नया जीवन देने के लिए धन्यवाद करते हैं। यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं पिता, सुन और ग्रहण कर, आमीन। God bless you. Have a blessed day.